गहरी सांस लेने से शरीर को मिलते हैं अनगिनत फायदे। सांस हमारे जीवन का सबसे महत्वपूर्ण क्रिया है, इसके बिना जीवन संभव नहीं है। लेकिन क्या आपने कभी इस बात पर ध्यान दिया है कि आपकी सांस लेने की प्रक्रिया कैसी है? हम कभी भी अपनी इस प्रक्रिया पर ध्यान नहीं देते क्योंकि हमें ज़रूरत ही नहीं महसूस होती। कभी भी हम रुककर सांस अंदर और बाहर करते हैं, लेकिन हमें पता नहीं चलता है क्योंकि श्वास की प्रक्रिया बहुत सहज होती है। पर क्या आपको पता है कि श्वास पर ध्यान देने से कई सारी बीमारियाँ दूर हो सकती हैं? इसके कई सारे फायदे हैं। गहरी साँसें डीप ब्रीदिंग लेना एक अच्छी आदत होती है। डीप ब्रीदिंग इंसान को रिलैक्स करने में मदद करने के अलावा टॉक्सिन्स को निकाल बाहर करने और यहाँ तक कि पाचन तंत्र को बेहतर बनाने में भी मददगार हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएँगे डीप ब्रीदिंग के फायदों के बारे में। तो चलिए जानते हैं डीप ब्रीदिंग फायदों के बारे में। टेंशन दूर करने में मददगार। क्या आपका दिन स्ट्रेस में बीता है? तो कुछ देर के लिए खुली हवा में गहरी सांस लें और दिमाग से टेंशन दूर होते हुए खुद देखें। शरीर से गंदगी बाहर निकालें। गहरी सांस लेने से हमारा शरीर विष से मुक्त हो जाता है। वहीं पर अगर आप छोटी सांस लेते हैं तो हमारे अंगों को यही काम करने में ज़्यादा समय लगता है। खून तेजी से बनाएँ। इससे शरीर में ऑक्सीजन की सप्लाई तेज हो जाती है, जिससे खून में हीमोग्लोबिन बढ़ने लगता है। इससे शरीर में खून और तेजी से बनने लगता है। सांस से जुड़ी समस्या को दूर करे। गहरी सांस लेने से फेफड़ा ज़्यादा खुलता है और उसे ताकत मिलती है, जिससे फेफड़े स्वस्थ बनते हैं और उनमें बीमारियों से लड़ने की क्षमता बढ़ती है। मोटापे को कंट्रोल करता है। लंबी सांस लेने से शरीर को ज़्यादा ऑक्सीजन मिलती है, जिससे मेटाबॉलिज्म तेज बनता है और मोटापा धीरे धीरे कम होने लगता है। दिमाग के लिए रोज़ाना लंबी सांस लेने से दिमाग, स्पाइनल कॉर्ड और शरीर की सारी नसों को खूब सारी ऑक्सीजन मिलती है, जिससे यह ठीक से काम करने योग्य बनती है। कंसंट्रेशन बढ़ता है। अगर आप किसी काम को ध्यान लगाकर नहीं करेंगे तो आपका वो काम कभी सही नहीं हो सकता है। इसलिए लंबी सांस लेना से आपका ध्यान लगना शुरू हो जाता है और आप अपने काम पर सही तरीके से कंसंट्रेट कर पाएँगे। स्टेमिना बढ़ाने में मदद करता है। लंबी सांस लेने से हमारा शरीर अच्छी तरह से सभी पौष्टिक तत्वों को लेता है, जिससे हमें अच्छी एनर्जी मिलती है और हमारा स्टेमिना बढ़ता है। इस वीडियो के सुझाव सामान्य जानकारी के लिए हैं। इन सुझावों और जानकारी को किसी डॉक्टर या मेडिकल प्रोफेशनल की सलाह के तौर पर न लें। किसी भी बीमारी के लक्षणों की स्थिति में डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें।
हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो अभी हमारी वीडियो लाइक करें, शेयर करें और हमारा Hashmi dot com channel subscribe करें। धन्यवाद।